हाल ही में देश भर में जन्माष्टमी का पर्व बहुत ही धूमधाम के साथ मनाया गया। इस दिन भगवान श्री कृष्ण ने धरती पर जन्म लिया था और उनके जन्मोत्सव को पर्व के तौर पर मनाया जाता है। जिस तरह घर में बच्चे के जन्म के बाद छठी पूजी जाती है, बिल्कुल उसी प्रकार भगवान श्री कृष्ण की भी छठी होती है। जन्माष्टमी पर लड्डू गोपाल के जन्म के छह दिन बाद कृष्ण छठी का पर्व आता है। हिंदू धर्म में कृष्ण छठी का पर्व बहुत ही महत्वपूर्ण और फलदायी माना गया है। नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bhakti Veda में। आइए आज के इस वीडियो में जानते हैं इस साल कब मनाई जाएगी कृष्ण छठी, कब है krishna chati 2024। हर साल भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि के दिन कृष्ण जन्माष्टमी का पर्व मनाया जाता है और इस दिन कृष्ण जी का जन्म होता है। फिर इसके छह दिन बाद कृष्ण छठी मनाई जाती है। इस साल देश भर में जन्माष्टमी का पर्व 26 अगस्त को मनाया गया। अब इसके छह दिन बाद कृष्ण छठी मनाई जाएगी, यानी इस बार कृष्ण छठी 1 सितंबर 2024 को मनाई जाएगी। कृष्ण छठी का महत्व हिंदू मान्यताओं के अनुसार जब घर में बच्चे का जन्म होता है तो उसके छह दिन बाद छठी का पर्व मनाया जाता है। इस दिन बच्चे को स्नान कराने के बाद नए वस्त्र पहनाए जाते हैं और पूजा पाठ किया जाता है। छठी के दिन षष्ठी माता यानी षष्ठी देवी का विधि विधान से पूजन किया जाता है। मान्यताओं के अनुसार षष्ठी देवी को अधिष्ठात्री देवी कहा जाता है और उनकी कृपा से राजा प्रियव्रत का मृत पुत्र फिर से जीवित हो गया है। इसलिए बच्चे की छठी पूजी जाती है और उसके अच्छे स्वास्थ्य की कामना की जाती है। इसी तरह भगवान श्री कृष्ण के जन्म के बाद उनकी भी छठी पूजी जाती है और कान्हा जी को कढ़ी चावल का भोग लगाया जाता है।